हे नमस्कार दोस्तों, मैं deepak kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से stocks में आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Angel Broking, Upstox, Alice Blue and बहुत सारे ब्रोकिंग में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिलते हैं। आपको याद होगा पिछले कुछ दिन पहले हमने एक क्रैश कोर्स का वेबिनार किया था जिसका प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ था। उसका रिकॉर्डिंग आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा अगर आप हमारे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करवा रहे हैं। हम आपको एक पेड ग्रुप में ऐड करेंगे, उस पेड ग्रुप में ही इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल है। अभी आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले bank nifty की बात करेंगे। बहुत अच्छा खासा मूव हमें मिल गया लास्ट वाले टाइम पे भी। स्टार्टिंग में यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरह का माहौल था, यहाँ पे कहीं मार्केट ओपन होता है, फ्लैट मार्केट ओपन होता है और फ्लैट ओपनिंग का मतलब कि बहुत तगड़ी अपॉर्चुनिटी, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, एग्जैक्टली यही होता है। और कल का हाई मार्केट ब्रेक करता है, 500 के ऊपर हम ट्रेड करते हैं, काफ़ी अच्छा खासा टारगेट फर्स्ट हाफ में एक्टिवेट करते हैं और फर्स्ट हाफ में बुक करते हैं। उसके बाद मार्केट साइडवेज के बाद अगेन हम एक बाइंग साइड में प्लान करते हैं, काफ़ी अच्छा खासा मूव मिलता है। हाँ, ऑल दो यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्या हुआ था हमारे साथ आज लाइव में कि यहाँ पे हमने यहाँ पे हमने बाइंग स्टार्ट किया। क्यों? क्योंकि ये लास्ट स्विंग था, ये लास्ट स्विंग डेली हाई का आज का हाई ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे हमने कॉल लिया और दो कैंडल्स में हमारा स्टॉप लॉस हिट किया, फिर अगेन ऊपर गया। तो क्या किया था हमने, दोबारा दोबारा हमने फिर से ट्रेड लिया था कि जैसे ही ये 800 से 70 का लेवल ब्रेकआउट किया था हमने ट्रेड लिया, तो यहाँ से 100 पॉइंट लास्ट वाले टाइम पे मिल गए हैं जो half last half an hour में ट्रेड किया होगा, वरना एक में टारगेट हिट करके स्टॉप लॉस हिट किया है। मार्केट देखिए, मार्केट हमेशा इस तरह से ही ट्रेड करता है। आज बहुत सारे लोगों को मार्केट ने ट्रैप किया, उसके पीछे का लॉजिक क्या था अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे मार्केट ने अपना हाई ब्रेकआउट किया, ये वाला हाई मॉर्निंग में ये हाई लगा था दस पैंतीस पे, मार्केट नीचे आया, फिर अगेन ये हाई को ब्रेकआउट किया, तो बहुत लोगों ने यहाँ पे कॉल साइड में गए। जब कॉल साइड में ट्रेड नहीं चला, कॉल साइड फेल कर दिया, ट्रेड नहीं चला, तो लोगों ने फटाफट क्या किया, पुट साइड में एंट्रियाँ लेने शुरू कर दी, इसके नीचे, ये ट्रेंड लाइन के नीचे, या फिर यहाँ पे अगर हम डिस्कस करेंगे, एक और आपको लेवल दिखा रहा हूँ, एक बहुत लर्निंग वाली पॉइंट में बताऊँगा कि यहाँ पे जब ये वाला पार्ट नीचे आया, यहाँ पे इसके नीचे जब मार्केट निकाला तो यहाँ पे एंट्री लेने लग गए। तो कुल मिला जुला के मेरे कहने का मतलब क्या है, मार्केट नीचे तो आया बट नीचे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कैंडल क्लोजिंग नहीं दिया। 15 मिनट के टाइम फ्रेम बगैर विदाउट कैंडल क्लोजिंग के मार्केट ऊपर निकल गया। यहाँ पे हमारा लेवल कहीं था। तो इस वजह से अगर आपको कोई टॉप से रिजेक्शन मिलता है, टॉप से रिजेक्शन है और कंफर्मेशन स्ट्रांग नहीं है। स्ट्रांग कंफर्मेशन क्या होता है, मतलब मार्केट एक बुलिश है, बुलिश मार्केट में हमें ट्रेड लेना है, रिवर्सल रिवर्सल ट्रेड करने के लिए हमारे पास क्या चाहिए, एम पैटर्न चाहिए, इंगल्फिंग पैटर्न चाहिए, या फिर अगर हम कह सकते हैं इवनिंग स्टार चाहिए। जब ये सब कुछ नहीं मिल रहा है तो सिर्फ और सिर्फ आप एक इस बेस पे ट्रेड कर रहे हो कि हाँ ये ब्रेकआउट किया था ऊपर, ऊपर निकल नहीं पाया तो अब नीचे जाएगा। तो आपको कम से कम तो फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम या तो ब्रेक फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे कैंडल क्लोज होना चाहिए, या फिर एक ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट करने के बाद जब दोबारा सेलिंग में आ रहा है तब आप सेल कीजिए, वो ज़्यादा बढ़िया आपके लिए रहेगा। तो एग्जैक्टली यहाँ पे हुआ, बहुत सारे लोगों को पुट में ट्रैप करके मार्केट अगेन ऊपर निकल गया। अभी अगर हम बात करेंगे कल हमारे लिए क्या सिनेरियो हो सकता है, कैसा हो सकता है। देखिए कल हमने वीकली एनालिसिस किया था और वीकली एनालिसिस में हमने क्या डिस्कशन किया था कि मार्केट तीन वीक से लगातार एक रेंज में है, अगर ये इसके ऊपर निकलता है तो मार्केट में हम थोड़े से बुलिश हो जाएंगे। एग्जैक्टली यही हुआ है और वीकली टाइम फ्रेम पे इनसाइड कैंडल भी है, इसका ब्रेकआउट हो चुका है डेली टाइम फ्रेम पे। तो एक अच्छा सिनेरियो है मार्केट के ऊपर जाने के लिए, बहुत बढ़िया ऑप्शन है और बहुत बढ़िया रीज़न भी है। तो फोर्टी थाउजेंड हमारा राउंड नंबर है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग नंबर है। अगर फोर्टी थाउजेंड के ऊपर हम सस्टेन कर पाते हैं तो आगे आने वाला टाइम हमारा काफ़ी ब्राइट दिख रहा है, मतलब काफ़ी बढ़िया तेज़ी रहेगी। जो टारगेट्स नज़र आ रहे हैं वो चालीस हज़ार पाँच सौ और उसके अबव के भी नज़र आ रहे हैं। बट अगर कल का डे बहुत ज़्यादा पेचीदा रह सकता है, कैसे? अगर मार्केट एक गैप अप ओपन कर देता है, बड़ा गैप अप यानी कि थ्री हंड्रेड पॉइंट, फोर हंड्रेड पॉइंट, तो क्या करेगा मार्केट? हो सकता है खुलते ही एक प्रॉफिट बुकिंग आए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी मार्केट यहाँ से अगर हम देखेंगे एक गैप अप दिया था, गैप अप देने के बाद कंटिन्यू किया, इस गैप को फिल नहीं किया है। फिर से अगर एक बड़ा गैप अप करता है, गैप करने के बाद वो कंटिन्यूशन ऊपर जाने, कंटिन्यू ऊपर जाने के लिए थोड़ा सा रुकेगा, वहाँ से लोग प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। तो जैसे ही आपको गैप अप होने के बाद फाइव मिनट का एक रेड कैंडल मिलता है, थोड़ा बहुत आपको एक स्कैल्प करने का मौका मिल जाएगा, अप्रॉक्स टू गैप फिल करने आ सकता है, उसके बाद फिर से मार्केट ऊपर जा सकता है। तो ये सिनेरियो हमारा रहेगा, इस पर थोड़ा सा नज़र हम रख लेंगे अगर गैप अप हो रहा है। अगर गैप डाउन हो रहा है तो हम ट्राई करेंगे कि कम से कम मार्केट जो है ये लेवल ब्रेक कर दे, फाइव सेवेंटी का लेवल ब्रेक कर दे, हम तभी सेलिंग साइड में आए, राइट। nifty की अगर हम बात करेंगे, nifty में भी काफ़ी सुंदर सिनेरियो रहा, रिमूव ऑल ड्राइंग में कर दूंगा यहाँ से। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे वन आवर का टाइम फ्रेम है ये, थोड़ा सा मैं इसको स्मॉल करूँगा तो आप देखोगे बड़े टाइम से इस रेंज के ऊपर नहीं निकल पा रहा है मार्केट। अभी एक हर्डल हमारे पास है जो कि स्ट्रॉन्ग हर्डल है, वो है सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का। अगर सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर हम सस्टेन करते हैं तो अच्छा खासा तेजी आ सकता है। इवन seventeen thousand three hundred fifty के ऊपर भी निकल जा रहा है तो intraday में एक ट्रेड ले सकते हैं, जो हमारे टारगेट्स हो सकते हैं फोर फिफ्टी तक के हो सकते हैं। बट अगर फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हम आएंगे तो क्या सिनेरियो हमारे पास है, फिफ्टीन मिनट में हमारे पास यहाँ पर देखिए inverted head and shoulder form करता हुआ नजर आ रहा है। एग्जैक्टली इसका नेकलाइन बन रहा है थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी के ऊपर हम ट्रेड करेंगे। अगर बड़ा गैप अप खुल रहा है तो एग्जैक्टली थोड़ा सा वेट कर सकते हो आप, एक रेड कैंडल आएगा, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आएगा। बेसिकली मेरा कहने का मतलब क्या है कि गैप अप खुला, गैप खुलने के बाद एक रिट्रेसमेंट चाहिए, रिट्रेसमेंट आएगा, फिर जब ऊपर जाएगा तो हम बाइंग कर सकते हैं, हमारा ट्रेंड बुलिश ही रहेगा। एक स्कैल्प ट्रेड आप सेलिंग में कर सकते हैं अगर फाइव मिनट का रेड कैंडल बनता है तो। अगर यहाँ पे हम बात करेंगे ये सिनेरियो हमारा क्या बन रहा है, nifty में अगर हम देखेंगे सत्रह हज़ार दो सौ चालीस रुपये का लेवल है। अगर सेवनटीन टू थाउजेंड फोर्टीन का फोर्टी का लेवल निकल रहा है तो हम एक सेलिंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं nifty में।
अभी stocks के बारे में अगर हम बात करें, सबसे पहला stock हमारे पास बीपीसीएल। आज बीपीसीएल में देख रहा था लाइव में, तो आ, मुझे लगा कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। वन डे के टाइम फ्रेम में इसको देखना बहुत सही रहेगा। यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत सुंदर इसने बॉटम आउट कर दिया आज, बहुत सुंदर बॉटम आउट कर दिया है। यहाँ पे बॉटम पे आया, बॉटम से अच्छी खासी बाइंग आई है। तो हम क्या कर सकते हैं, हमारा प्लानिंग रहेगा कि अगर ये आज का हाई ब्रेक कर रहा है कल के डे पे, तो हमारा एक बाइंग का सिनेरियो रहेगा। बहुत सुंदर हमें टारगेट मिल सकता है आज का। अगर हम देखेंगे जो हाई बन रहा है ये बन रहा है 299। आप ट्राई कर सकते हो अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाह रहे हो। 297.50 के ऊपर भी निकल रहा है तो आप बाइंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारे पास है भारती एयरटेल। आ जाते हैं भारती एयरटेल पे। या भारती एयरटेल की अगर हम बात करेंगे, रिमूव वॉल ड्राइंग कर देते हैं यहाँ से, और इसको हम वन आवर के टाइम फ्रेम में कुछ दिखाने वाले हैं आपको। वन आवर के टाइम फ्रेम में आप देखोगे बहुत क्लासी टाइप का आ, यहाँ पे प्राइस एक्शन नज़र आएगा आपको, बहुत क्लासी टाइप का। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ऊपर से नीचे आया है, बहुत सुंदर सिनेरियो है, मतलब लोअर लोअर लो बनाता हुआ निकल रहा है। अभी अगर ये ब्रेक करता है अपना लास्ट स्विंग तो फिर से एक सेलिंग हमें आता हुआ मिल सकता है। तो हमारा प्लानिंग क्या रहेगा, एक बार दोबारा लगा रहा हूँ मैं। हम्म। हमारा प्लानिंग क्या रहेगा, हमारा प्लानिंग रहेगा कि जैसे ही ये चाहे आज ब्रेक हो रहा है चाहे दो दिन बाद ब्रेक हो रहा है, 760 का लेवल ब्रेक हो रहा है, हम एक सेलिंग साइड के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, राइट। बट अगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा और आगे आऊँ, हाँ बाइंग हम इसको कहाँ पे करेंगे, अगर कल के डे ये अपना लास्ट स्विंग ब्रेक कर ले रहा है, जो लास्ट स्विंग बन रहा है वो अप्रॉक्स अप्रॉक्स बन रहा है 779 का, चाहे कल हो रहा है चाहे चार दिन बाद हो रहा है, तो हम बाइंग साइड में भी प्लानिंग कर सकते हैं। ये दो stocks मैंने दिया है, एक stock और मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक, वो आप लोग नज़र में रख लीजिएगा, काफ़ी अच्छा बुलिश हुआ पड़ा है। अगर गैप अप खुलता है तो एक प्रॉफिट बुकिंग की सिनेरियो हमें देखने को मिल सकती है। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक यू यार, thanks for watching this video.